हे दोस्तों, वेलकम है आपका फैंटेसी एक्सपर्ट न्यूज़ के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। ऑस्ट्रेलिया टूर ऑफ इंग्लैंड का मैच नंबर फर्स्ट हम लोग कवर करने जा रहे हैं। The Rose Bowl Southampton में ये मैच होने वाला है। तो आपको पता ही है, तीन मैचेस की सीरीज होगी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल की और फाइव मैचेस की ओडीआई सीरीज होने वाली है। बहुत पुरानी राइवलरी रही है दोनों ही टीम्स के बीच में। एशेज गेम्स की वाली राइवलरी कौन नहीं जानता, सभी लोग जानते हैं। तो हम लोग पहला मैच कवर कर रहे हैं, कैसे फैंटेसी टीम हमारा बिल्ड होगा उसको लेकर हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे मेन रहेगा क्योंकि बैटर्स तो आपके पास में सेलेक्टेड है कि आपके पास में है फिक्स प्लेयर कि आप लोग इन्हीं को सेलेक्ट करने वाले हैं, लेकिन बॉलर्स में आपके पास में कंफ्यूजन काफ़ी रहेगा कि किन बॉलर्स को पिक करना चाहिए और किन्हें अवॉइड करना है। वो मैं आपकी मदद करूंगा टीम्स बिल्ड करने में, किसको अवॉइड करना है वो डिस्कस करेंगे। तो पहला मैच है रोज बाउल Southampton में। अब तक 11 टी ट्वेंटी इंटरनेशनल गेम्स यहाँ पर हुए हैं। सेवन टाइम बैटिंग फर्स्ट और फोर टाइम चेजिंग टीम ने यहाँ पर विन किया है। अभी रिसेंटली यहाँ पर अगर आपने पूरा फॉलो किया है दी हंड्रेड, तो यहाँ पर मैचेस हुए थे। तो मैं यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ, सॉरी यहाँ से, ठीक है, और ये देखिए। और सबसे पहले तो ये चीज़ देखिए कि पेसर्स फर्स्ट इनिंग में 77 विकेट्स मिले हैं, सेकंड इनिंग में 43 और फर्स्ट इनिंग में स्पिनर्स को 24 विकेट्स जस्ट मिल पाए हैं। वो उसमें भी विमेंस के गेम में ज़्यादा स्पिनर्स ने विकेट निकाले और स्पिन सेकंड में 26 विकेट्स। रिसेंटली मेंस और विमेंस दोनों के मैचेस यहाँ पर हुए। स्कोर्स आप लोग देख लीजिए, अगर 100 बॉल्स को छोड़ दें यानी 20 बॉल रेस्ट रहती है इसमें, है ना, तो हम लोग मान के चल सकते हैं 20 बॉल्स अगर यहाँ पर रहती तो ये स्कोर होता वन एटी कह रहा हूँ, ठीक है, 180 वुमेन्स में होता। और यहाँ पर भी आप लोग 20 20 रन प्लस जो है वो कर सकते हैं, इतना हो सकता था। और मेंस के यहाँ पर वाइटलिटी ब्लास्ट वाले मैचेस हुए तो 180 170 के आसपास टोटल देखने को मिला। प्लस क्या हो रहा है कि विकेट जो है वो ऑल आउट नहीं हो रही टीम, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक आप लोग देखिए लास्ट के 15 मैचेस में ऑल आउट नहीं हुई टीम। दैट मीन्स कि यहाँ पर बैटर्स को ठीक ठाक मदद है और बॉलर्स के लिए भी ठीक ठाक हेल्प है। यानी आपको टीम्स जो बनानी रहेगी वो बिल्कुल बैलेंस्ड बनानी रहेगी। चेजिंग टीम को यहाँ पर एडवांटेज नहीं रहा, सॉरी चेजिंग टीम को यहाँ पर एडवांटेज रहा है और विकेट जो मिल रहे हैं वही अगेन पेसर्स को ज़्यादा मिल रहे हैं, स्पिनर्स को थोड़े कम मिल रहे हैं, ठीक है, ये चीज़ें। अब लास्ट 15 मैचेस में फाइव टाइम बैटिंग फर्स्ट ने विन किया है और चेजिंग टीम ने टेन मैचेस यहाँ पर विन किया। तो चेजिंग टीम का एडवांटेज है। प्लस यहाँ पर क्या हो रहा है, विकेट जो मिलेंगे वो पेसर्स को ज़्यादा मिल रहे हैं एज कंपेयर टू स्पिनर्स, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ अपने पिच के व्यूज़ की, जो कि आपको पता चलेगा कैसा है पिच, ठीक है। यहाँ से फेस अपना हटाता हूँ। ये इस तरीके की पिच है जो कि जुलाई मंथ में जो मैचेस यहाँ पर हो रहे थे दी हंड्रेड के, उस वक्त की ये पिच है। ये वेन्यू है जहाँ पर सदर्न ब्रेव्स के बीच में मैच था।
और बाउंड्री छोटी हुई थी विमेंस के अंदर। आ, ये देखिए, ये आपको क्लियरली विजिबल हो रहे होंगे चीज़, और मेनली सेंटर विकेट ही यूज़ होगा, इंटरनेशनल गेम है इसलिए। तो ये देखिए आप लोग, ठीक है। अब यहाँ पे सबसे बड़ी दिक्कत आई है, अगर ये विकेट रहेगी तो यहाँ पर आपको थोड़े स्पिनर गेम में नजर आएंगे, प्लस शुरुआत के ओवर्स के अंदर जो है पेसर्स का डोमिनेशन यहाँ पर देखने को मिल सकता है। अब ये विकेट ऐसी विकेट लग रही है कि थोड़ी यूज्ड टाइप की विकेट है, प्लस ये ड्रायर साइड वाली विकेट नजर आ रही है। तो ऐसी सभी टाइप की पिचेस इस वेन्यू पे अवेलेबल है, है ना। तो pitch report हमें बहुत कुछ बता देगी कि किस तरीके से बॉलर को पिक करना है, ठीक है। ये उससे पहले वाली, उसमें क्या दिख रहा है कि यहाँ पर आ, हल्की सी माइनर सी ग्रासेस है, लेकिन इवनली कवर्ड है, है ना। तो पेसर्स फिर यहाँ पर डोमिनेट कर जाते हैं। तो pitch report का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहेगा। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ एक बैलेंस ट्रैक होना चाहिए जहाँ पर दोनों के लिए इक्वली हेल्प होंगी, ठीक है। और ट्रेडिंग जरूर प्ले कीजिएगा, fantasy hundred refer code use कर लीजिएगा रील पे, और प्रोबेबली इस मैच में जो ऑस्ट्रेलियन टीम है वो विनर रहनी चाहिए। फिफ्टीन परसेंट कमीशन है। हेड टू हेड में बात करते हैं ट्वेंटी फोर गेम्स दोनों साइड्स के बीच में इलेवन इलेवन से बराबर रही है। इस वेन्यू पे भी फाइव टाइम्स हो चुके हैं साइड्स के बीच में, थ्री टाइम विन किया है यहाँ पे इंग्लैंड ने और थ्री टाइम्स विन किया है, टू टाइम्स विन किया ऑस्ट्रेलियन टीम ने। अब सबसे इंपॉर्टेंट है न्यूज़ के बारे में। जॉश वैसे तो पता है बटलर आउट हो चुके हैं, सॉल्ट कैप्टनसी कर रहे हैं। सर्रे के जो ऑलराउंडर जैमी ओवरटन, वो मैडन कॉलर पे उनका, ठीक है, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल स्क्वाड में, और जो ये प्ले कर सकते हैं एज ए स्पेशलिस्ट बैटर, ठीक है, क्योंकि इनको बैक स्ट्रेस फ्रैक्चर है और ये हायर चांसेस है कि एज अ बैटर ही टीम में खेलते हुए नजर आए। और इंग्लैंड ने अपनी लाइनअप्स भी अनाउंस कर दी, उसके अंदर ये है, तो एज अ बैटर खेलेंगे, बॉलिंग ये नहीं करने वाले। कोई ऑलराउंडर समझ के अगर इनको लेगा तो शायद हो सकता है ज़्यादा पॉइंट्स ना मिले। जॉश हेजलवुड अभी रिसेंटली रिकवर हुए हैं, काफी स्ट्रेन था उनको और बैक हुए हैं स्क्वाड के अंदर। नाथन एलिस जो है वो बाहर हुए हैं। फिलिप सॉल्ट ओपन करेंगे इंग्लैंड के लिए Will Jacks के साथ में, क्योंकि बटलर नहीं है। जॉर्डन कॉक्स है, लियाम लिविंगस्टन है, जैकब बैथल है, Sam Curran, Jamie Overton, Jofra Archer, Adil Rashid, Saqib Mahmood और रिस टॉपली। बॉलिंग यूनिट में वीकनेस नहीं है, मेनली वीकनेस मुझे जो नजर आ रही है वो यहाँ पर नंबर, वैसे जॉर्डन कॉक्स अच्छे प्लेयर है नंबर थ्री पे, ठीक है, और नंबर फाइव पे जैकब बेथल है जो कि एक्सपीरियंस ज़्यादा नहीं है। लियाम लिविंगस्टन विद पैट बहुत अच्छे टच में नहीं दिखे हैं, तो कहीं ना कहीं थोड़ी सी वीक लग रही है टीम। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, टॉप फर्स्ट और second Will Jacks plus Salt को आप लोग इंक्लूड कर सकते हैं, या फिर आप लोग केवल फिलिप सॉल्ट या Will Jacks में से कोई एक प्लेयर लेके आप लोग लियाम लिविंगस्टन फिर सैम करन की तरफ मूव कर सकते हैं। इसके बाद जरूरत पड़ी तो टीम लेफ्ट आर्म स्पिनर को यूज कर सकती है, चांसेस कम है और बैटिंग से कंट्रीब्यूशन ज़्यादा बैथल का रहेगा नहीं, तो एज अ बॉलर कंसीडर करके ज़्यादा ध्यान रखिएगा आप लोग, ठीक है।
जोफ्रा आर्चर चेजिंग यानी टीम बॉल सेकंड कर रही होगी तब मस्ट होंगे। आदिल रशीद मस्ट है, ड्रॉप करना ही नहीं है। रिस टॉपली, सकीब महमूद, इनके रिस टॉपली के लिए इतनी हेल्पफुल विकेट नहीं है, तो आदिल रशीद प्लस आर्चर आप लोग अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। पावर प्ले में टॉपली, आर्चर और सकीब महमूद करेंगे और डेथ फेज के अंदर जोफ्रा आर्चर, सैम करन और रिस टॉपली आप अपनी टीम में सॉरी डेथ फेज में बॉलिंग करेंगे। इनके लिए ट्रेविस हेड ओपन करेंगे जैक फ्रेजर मैकगर्क के साथ में। ट्रेविस हेड मैंने बोला था कि against the spin, left arm spin थोड़ा सा स्ट्रगल इनका रहता ही रहता है और जोफ्रा आर्चर तो इनको ज़्यादा परेशान करने वाले हैं। बैट फर्स्ट करी हुई टीम तो आप लोग एज अ प्लेयर ही पिक करेंगे, तो बैटर है ऑस्ट्रेलियन टीम की तरफ से। जैक फ्रेजर मैकगर्क के साथ में ओपन करेंगे, Mitchell Marsh as a proper batter खेलेंगे। जॉश इंग्लिस और फिलिप सॉल्ट का कंपेयर करते हैं तो जॉश इंग्लिस थोड़ा बेटर प्ले करते हैं स्पिन को, तो ये थोड़े अच्छे बैटर पिक हो सकते हैं हमारे लिए। काफ़ी लोग सॉल्ट के साथ में जाएंगे या फिर दोनों को रखेंगे, तो मैं कहूँगा कि ग्रैंडली खेल रहे हैं तो जॉश इंग्लिस को प्रेफर कर सकते हैं। मार्कस स्टोइनिस है, Tim David, Aaron Hardie, Cameron Green, Sean Abbott, Josh Hazlewood और एडम ज़ैम्पा, ये इनकी प्लेइंग इलेवन रहनी चाहिए। और आपको पता है फैनकोड पे लाइव स्ट्रीमिंग होगा और वहाँ पर जो ऑफिशियल जो ब्रॉडकास्ट से लाइनअप्स आती है ना, प्रोबेबली वो बैटिंग ऑर्डर के अंदर होती है। हायर चांसेस होते हैं क्योंकि अभी स्कॉटलैंड वाले मैचेस थे उसमें हमने देखा, तो आप लोग उसका बैटिंग ऑर्डर फॉलो कर सकते हैं। अगर वहाँ मेंशन होता है कि हार्डी और कैमरन ग्रीन जो है थोड़ा ऊपर बैट कर रहे हैं, तो आप लोग क्या कर सकते हैं, उन्हें एज अ ऊपर ही बैटर कंसीडर करना, ठीक है, उसी के अकॉर्डिंग आपको टीम बिल्ड करनी है अपनी। इनके लिए हेजलवुड, शॉन एबट और अरुण हार्डी बॉलिंग करेंगे पावर प्ले में। डेथ में आपको हेजलवुड मिलेंगे, शॉन एबट और स्टोइनिस और ग्रीन में से कोई एक, प्रोबेबली यहाँ से स्टोइनिस बॉलिंग करनी चाहिए डेथ फेज के अंदर। यहाँ से आप लोग देखेंगे आ, इनकी फॉर्म कैसे चल रही है प्लेयर्स की, तो अभी सभी को पता है ऑस्ट्रेलिया तो प्ले करके आ रही है स्कॉटलैंड से, तो फॉर्म सभी को पता है। आ, सबसे मेनली है इंग्लैंड बैटर्स की फॉर्म कैसे चल रही है। फिलिप सॉल्ट ठीक ठाक फॉर्म से आ रहे हैं, Will Jacks भी हंड्रेड में ठीक ठाक फॉर्म में थे, जॉर्डन कॉक्स जरूर अच्छी फॉर्म में नजर आ रहे थे, Liam Livingstone okay okay form है, वहीं जैकब बेथल का भी कोई ज़्यादा खास परफॉर्मेंस नहीं है। कुरन बहुत अच्छी फॉर्म से आ रहे हैं, ये जरूर अपने हमारी टीम के मस्ट होंगे। उसके बाद में जैमी ओवरटन है, जोफ्रा आर्चर है, आर्चर कंसिडर कर सकते हैं चेजिंग बॉलिंग सेकंड के अंदर। आदिल रशीद मस्ट होंगे, Reece Topley while bowling first ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। बाकी शकीब महमूद आप लोग चाहें तो कंसिडर कर सकते हैं, बाकी कोई बेटर ऑप्शन नहीं है। हेड टू हेड में किसने स्कोर्स किया है, हेड टू हेड में मार्कस स्टोइनिस है और यहाँ से मिचेल मार्श जिन्होंने स्कोर किया, फिलिप सोल्ट ने स्कोर किया है। वहीं हेड टू हेड में और भी प्लेयर्स हैं जिसमें बॉलिंग में आदिल रशीद ने विकेट्स निकाले, हेजलवुड ने ठीक परफॉर्मेंस किया है और कुरन के फाइव विकेट्स हैं। फिर यहाँ से वेन्यू के ऊपर ज़्यादा मैचेस खेले नहीं है तो मार्कस स्टोइनिस और मिचेल मार्श ने फोर्टी टू और थर्टी नाइन का स्कोर किया, बाकी कोई बैटर यहाँ पर अच्छा नहीं कर पाया है। वहीं बॉलिंग में आदिल रशीद अगेन टॉप पे मिलेंगे, सिक्स में सिक्स विकेट और हेजलवुड में टू मैचेस में थ्री विकेट्स है। बाकी बॉलर्स को भी ज़्यादा कुछ मदद विकेट यहाँ पर नहीं मिली है।
आ, बात करते हैं यहाँ से फिलिप सोल्ट और Will Jacks matchup work करेंगे। जॉश हेजलवुड के अगेंस्ट में थोड़ा परेशान होते ही हैं और अगेंस्ट द स्पिन तो फिलिप सोल्ट ज़्यादा डिसमिस होते हैं एज कंपेयर टू इंग्लिश, तो आप लोग फिलिप सोल्ट के ऊपर रिस्क भी ले सकते हैं। Will Jacks ये भी अगेंस्ट द स्पिन थोड़ा सा स्ट्रगल करते हैं, तो अगर रिस्क लेना चाहते हैं मेगा कॉन्टेस्ट में तो दोनों प्लेयर्स को भी अवॉइड करने का रिस्क आप लोग ले सकते हैं। जॉर्डन कॉक्स, लियाम लिविंगस्टन में से कॉक्स थोड़े से टेक्निकली मैं कहूँगा अच्छा बैटर है जो कि अच्छा खेल लेते हैं, तो कॉक्स लियाम लिविंगस्टन दोनों को प्रीफर किया जा सकता है अगर आप लोग टॉप ऑर्डर के दोनों बैटर्स को छोड़ रहे हैं तो। जैकब बेथल अवॉइड कर सकते हैं, सैम करन पिक कर सकते हैं क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन रहेगा। और यहाँ पर ये ऐसी विकेट है ना जहाँ पर जो कटर्स वगैरह यूज करते हैं जिनके पास में ज़्यादा पेस नहीं होती बट जो वेरिएशन ज़्यादा ट्राई करते हैं ना वो बॉलर्स इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, like Sam Curran and Marcus Stoinis, वो ज़्यादा सक्सेसफुल यहाँ पर इस वेन्यू पे रह सकते हैं। Travis Head, Mitchell Marsh, Head against the Jofra Archer काफ़ी स्ट्रगल किया है। चेजिंग में भी आप लोग रख सकते हैं, चेज, चेज कर रही है तब भी आप लोग as a play batter pick कर सकते हैं। अगर मैचअप्स आप लोग फॉलो कर रहे हैं तो आप लोग हेड को अवॉइड भी कर सकते हैं। मिचेल मार्श रखना चाहिए, भले ही अगेंस्ट द स्पिन अच्छा नहीं खेले हो लेकिन आप लोग कंसीडर कर सकते हैं। लेकिन एक चीज भी आपको क्लियर हो रहा है कि आदिल रशीद ऐसे प्लेयर है जिनको ड्रॉप नहीं कर सकते, तो आदिल रशीद और एडम ज़ैम्पा दोनों मस्ट होंगे, दोनों को ड्रॉप नहीं करना है। मार्कस स्टोइनिस, टिम डेविड में से स्टोइनिस प्रीफर करना चाहिए अपनी टीम के अंदर क्योंकि बॉलिंग और बैटिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन है। टिम डेविड अवॉइड कर सकते हैं। जैक फ्रेजर मैकगर्क और जॉश इंग्लिस, इसमें से फ्रेजर मैकगर्क के ऊपर रिस्क लिया जा सकता है। जॉश इंग्लिस मस्ट होंगे, रखना चाहिए इनको। और बाकी तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का करियर से आप लोग देख लीजिए। जॉर्डन कॉक्स का देख लीजिए डोमेस्टिक में कैसा रहा है, बेथल का आप लोग देख लीजिए कैसा परफॉर्मेंस रहा है। आ, बाकी सारे प्लेयर्स का डेटा है ये देख लीजिए, काफ़ी नए प्लेयर्स ऐड हुए हैं। बॉलिंग में भी आप लोग देख लीजिए, जैमी ओवरटन है, डोमेस्टिक में तो बॉलिंग करते हैं बट अभी यहाँ बॉलिंग नहीं करेंगे। बाकी जॉश हल वगैरह ये सब आप लोग देख ही सकते हैं। मैं सीधे चलता हूँ अपनी टीम्स के बिल्ड की तरफ, कैसे टीम जो है वो बिल्ड होंगी। यहाँ से बात करते हैं विकेट कीपर सेक्शन से। मैं सीधा ग्रैंड लीग की बात कर रहा हूँ तो मैं इंग्लिश को प्रीफर कर रहा हूँ ओवर फिलिप सोल्ट। मैं बैटिंग सेक्शन से यहाँ से हेड को अपनी टीम में रख रहा हूँ। अगर आप लोग मैचअप फॉलो कर रहे हैं आर्चर वाला तो फिर अवॉइड कर सकते हैं, फिर फ्रेजर मैकगर्क को आप लोग कंसीडर कर सकते हैं। मैं मार्श हेड को एक बार अपनी टीम में कंसीडर कर ही रहा हूँ। लियम लिविंगस्टन क्योंकि ये बॉलिंग डाल सकते हैं, एक आध दो ओवर डाल ही देते हैं, इसलिए विकेट ज़्यादा नहीं मिलते। एज अ बैटर आप लोग कंसीडर कर रहे हैं तो प्रीफर करेंगे, अदरवाइज आप लोग इन्हें भी छोड़ने का रिस्क ले सकते हैं। बाकी कोई बेटर ऑप्शन नहीं है यहाँ से। ऑलराउंडर से Stoinis, Sam Curran, Will Jacks, Cameron Green. अगर शॉर्ट और फ्रेजर मैकगर्क में से कोई एक खेलेगा तो फिर आप लोग शॉर्ट को प्रेफर कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ से आरोन हार्डी, क्योंकि अगर ऊपर मेंशन हो गए तो ये बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूशन करेंगे, तो फिलहाल एक बार अवॉइड करते हैं। आदिल रशीद मेरी टीम में होंगे, जोफ्रा आर्चर मेरी टीम में होंगे।
यहाँ से बाकी कोई अदर ऑप्शन नहीं है। बार्टलेट खेलते तो देख लीजिएगा, इकॉनमी ज़्यादा रहता है। मैं यहाँ से एडम जैम्पा को प्रेफर कर रहा हूँ और शॉन एबट जो कि डेथ फेज में बॉलिंग करेंगे। तो ये मेरे टीम का कुछ कॉम्बिनेशन है। बॉलिंग फर्स्ट करती है तो ही हेजलवुड अच्छे बेटर ऑप्शन होंगे, अदरवाइज आप लोग अवॉइड कर सकते हैं। ये कुछ मेरी टीम का कॉम्बिनेशन बन रहा है मेगा कॉन्टेस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप लोग थोड़ा सेफर चल रहे हैं तो मिचेल मार्श के प्लेस पे आप लोग चाहें तो ले सकते हैं। दूसरे जो लियोंग लिविंगस्टन है इनको, ठीक है, ये आप लोग रोटेशन कर सकते हैं। अदर थिंग्स जो है वो सेम अपनी रहने वाली है। कैप्टन वाइस कैप्टन में स्टोइनिस और सैम करन जो है वो बेटर ऑप्शन होंगे, इन्हीं के साथ में आपको जाना चाहिए। हेड पे रिस्क नहीं लेना है क्योंकि थोड़ा से रिस्की सिलेक्शन होंगे, मैचअप्स काफ़ी बेटर है। तो एक ये टीम आपकी बन सकती है। इसमें ये आप लोग कर सकते हैं कि स्टोइनिस के साथ में, सॉरी स्टोइनिस के साथ में एज अ कैप्टन कर लीजिए और सैम करन के साथ में एज अ वाइस कैप्टन आप लोग कर लीजिए। ये थोड़ा बैलेंस कॉम्बिनेशन होगा मेगा कॉन्टेस्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, इसके साथ में जा सकते हैं। रोटेशन आप कहाँ कर सकते हैं, इंग्लिश के प्लेस पे सोल्ट ले सकते हैं और लियम लिविंगस्टन के प्लेस पे आप लोग क्या कर सकते हैं, मिचेल मार्श को इंक्लूड कर सकते हैं। बाकी टीम आपका यही बनना चाहिए। और अगर कहीं रोटेशन करना चाहते हैं तो शॉन एबट और हेजलवुड, ये देखना है कि इसके कौन बॉलिंग फर्स्ट कर रही है। ऑस्ट्रेलिया बॉल फर्स्ट करती है तो आप लोग यहाँ पर एक एक्स्ट्रा बॉलर इंक्लूड कर सकते हैं, आर्चर के प्लेस पे हेजलवुड को डाल सकते हैं। अदर थिंग्स जो है वो सारी सेम रहेगी। ये अपना टीम का कॉम्बिनेशन फर्स्ट रहेगा जो कि एक बैलेंस्ड कॉम्बिनेशन है। अगर इन केस होता है कि फिलिप सॉल्ट से स्कोर आता है तो फिर वही मैंने जो बताया रोटेशन यही, या फिर दोनों बैटर्स को इंक्लूड करना चाह रहे हैं तो यहाँ से आप लोग क्या करेंगे, फिलिप सॉल्ट और दोनों को अपनी टीम में रख लिया। अगर बैट में मान के चल रहा हूँ बैटिंग फ्रेंडली कंडीशन ज़्यादा नहीं है, वही 160 170 वाली ही विकेट है, तो Salt plus Inglis and Travis Head यहाँ से मैंने रखा है। बाकी चीज़ें मैं अगेन वही सेम रखूंगा, सीवीसी मेरे कोई चेंजेस नहीं होंगे, ठीक है। और कॉम्बिनेशन अगर इन केस बैटर जो है वो जैसा ऑस्ट्रेलियन बैटर के जो टॉप ऑर्डर है वो अच्छा नहीं कर पाया, लाइक ट्रेविस हेड भी अच्छा नहीं कर पाए, फ्रेजर मैकगर्क भी अच्छा नहीं कर पाए, तो फिर उस कंडीशन में या तो मिचेल मार्श या मैकगर्क में से कोई एक ही रख लीजिएगा आप लोग, क्योंकि स्पिन का मैचअप भी हो सकते हैं, बैटर यहाँ पर प्ले कर जाए तो आदिल रशीद थोड़े घातक साबित हो सकते हैं फिर यहाँ पे मार्च वगैरह के। तो फिर क्या कर सकते हैं आप लोग, जैक फ्रेजर मैकगर्क को अपनी टीम में कंसिडर कर सकते हैं, इंग्लिश रख लीजिए, बाकी थिंग्स आपको सारी सेम रखनी है, कोई चेंजेस नहीं करना है। सीवीसी में रिस्क लेना चाहते हो तो सॉल्ट इंग्लिश पे रिस्क ले सकते हैं, मैं नहीं लूंगा। मैं यहाँ से अब क्या कर रहा हूँ, कैमरन ग्रीन के साथ मैं एज ए कैप्टन जा रहा हूँ। इन केस अगर ये भी डेथ फेज में डेथ फेज में बॉलिंग कर गए तो विकेट्स निकाल सकते हैं। ग्रीन प्लस स्टोइनिस जो कि अभी रिसेंटली वर्क करा था कॉम्बिनेशन स्कॉटलैंड वाली सीरीज में, तो इनके साथ मैं सीवीसी में जा रहा हूँ, ठीक है। तो ये तीन कॉम्बिनेशन है, इनको जरूर आपको ट्राई करना है। और बाकी और भी कॉम्बिनेशन अकॉर्डिंग टू पिच मैं आपको Telegram पे प्रोवाइड करूंगा, और जो लोग मेगा कॉन्टेस्ट खेलना चाह रहे हैं वो लोग Telegram पे जरूर जुड़ जाइएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है या फिर फैंटेसी एक्सपर्ट न्यूज सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.